मुंबाई यानिकी क्वाबो का शहर एक ऐसा शहर जहां लाखो करोडों लोग अपनी आखों में धेर सारे सपने लेकर हर रोज यहां आते हैं अपने सपनों को पूरा करने के लिए इस माया नगरी मुंबाई में दिन रात एक करते हैं वैसे यह शहर कोशिश करने वालों को काम्याबी के मज़े जरूर चखाता है और कहते हैं ना कि कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होते मुंबाई को सपनों का शहर भी कहा जाता है और माना जाता है कि शहर में जो आ जाता है वो बस यहीं कहोकर रह जाता है तो आज हम जानेंगे मुंबई के बारे में थोड़ा और पास से थोड़ा और करीब से इस शेहर का नाम पहले बॉम्बे हुआ करता था क्योंकि यहां के मूलनिवासी मुंबा दीवी जी की पूजा करते हैं तो इस शेहर का नाम बदल कर मुंबई रख दिया गए मुंबई के टोटल पॉपिलेशन 30 करोड के आसपास है और मुंबई पॉपिलेशन और एरिया वाइज भारत का सबसे बड़ा शेहर है मुंबई को धुईपो का शेहर भी कहा जाता है क्योंकि 7 धुईपो से मिलकर यह मुंबई शेहर बना आहे पूरे भारत में करीब 2 करोड लोग डेली रेल यात्रा करते हैं जिसमें से अकेले मुंबई में 63 लाक लोग रेल यात्रा करते हैं और मुंबई की लाइफ लाइफ लाइन कही जाने वाली लोकल ट्रेन यहां तो मुंबई कर्स का दिल बसता है और अगर आपको मुंबई को ब शिवाजी टर्मिनल ही है और इंदिया का सबसे पहला फाइव स्टार होटेल भी मुंबई में है होटेल ताज मुंबई की धारावी जो की एशिया की सबसे बड़ी स्लम बस्ती है जहां पर दो किलोमेटर की रेडियस में दो लाख लोग रहते हैं मुंबई महारास्ट की capital होने के साथ साथ इंडिया की financial capital भी है और richest city और most developed city होने का खताब भी इसी शेहर को जाता है मुंबई को मिलेनियर और बिलेनियस का शहर भी कहा जाता है क्योंकि यहां है सबसे ज़्यादा अरपती और खरपती लोग मुंबई को ओपर्चिनिटी का शहर भी कहा जाता है क्योंकि यहां है Headquarters, Reliance Card, Tata, Aditya Birla, Larson and Targo, Godrej, Hindustan Petroleum and many more और साथ-साथ Reserve Bank of India, National Stock Exchange and Bombay Stock Exchange के Headquarters भी मुंबई में हैं और जो चीजे हैं जो मुंबई को बहुत खास बनाती हैं वो है Bollywood Industry जो की है Heart of Bollywood Films और है यहां का डबबा वाला सिस्टम जो पूरी दुनिया में famous है जहां पर 5000 लोग काम करते हैं लगभग और बिना किसी देरी के सही समय पर लगभग 2 लाख लोगों के टिफिन उनके सही स्थान पर पहुँचाते हैं यहां के गगन चुमी मारते यहां के लोगों को आस्मान चूने की ताकर देती हैं मुंबई शेहर कभी रुपता नहीं है इसलिए कहा जाता है कि यह शेहर कभी सोता नहीं है और इसलिए यहां की जो night life है वो पूरी दुनिया में famous है यहां के लोग जितना कमाते हैं उतना ख जो इस शेहर आता है बस इसी शेहर का हो जाता है और इसलिए कहा जाता है कि यह माया नगरी है सपनों का शेहर है और साथ में जराहट के जराबच के यह मुंबई मेरी जान